नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। दोस्तों, इसके बाद हम बात करेंगे 26 नवंबर को होने वाली परीक्षा के बारे में, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। प्रदेश में छब्बीस प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया पर रोक हटी। तो दोस्तों, शिक्षकों का जो मामला है बहुत लंबे समय से चल रहा था। यहाँ पर देखिए, सहायक अध्यापक भर्ती के लिए 2648 पदों के लिए दिसंबर 2018 में विज्ञप्ति जारी की गई थी। तो दिसंबर अब 2021 आने वाला है, तो तीन साल हो गए, मतलब कि अब सितंबर आई गया है, बस कुछ ही टाइम बचा है। तो मान लीजिए कि लगभग तीन साल इस भर्ती को भी होने वाले। तो अब फाइनली दोस्तों, इस भर्ती पर छब्बीस प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया पर रोक हटा दी गई है। और बड़ी बात यह है कि जो एन आई ओ एस से डी एल एड प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थी हैं वो भी अब शिक्षक बन पाएँगे। बाकी रोक हट गई है तो बहुत अच्छी खबर है। तो अब बात करें दोस्तों, बाकी हाईकोर्ट ने प्रदेश में छब्बीस सौ अड़तालीस प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया पर रोक हटा दी है। बुधवार को मामले में सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने सरकार को निर्देश दिए कि याचिका दायर करने वाले अभ्यर्थियों को नियुक्त प्रक्रिया में सम्मिलित करते हुए भर्ती शुरू कर दें। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, एई भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने एक सौ चौवन पदों के लिए शुरू की आवेदन प्रक्रिया। पीसीएस भर्ती के सिलेबस पर काम कर रहा है, क्योंकि दोस्तों ये इस बारे में मैंने आपको पहले अपडेट दिया था। उत्तराखंड में इंजीनियरिंग और साइंस के छात्रों के ज़्यादा चयन को लेकर उम्मीदवारों की ओर से उठ रहे सिलेबस बदलाव के बीच आयोग ने सिलेबस को लेकर अपना पक्ष बताया है। देहरादून निवासी देशदीप तिवारी ने सिलेबस को लेकर आरटीआई के तहत जानकारी मांगी थी। इस पर आयोग ने जवाब दिया कि सिलेबस में बदलाव को लेकर प्रक्रिया गतिमान है। हालाँकि इस बार की परीक्षा पीसीएस परीक्षा में बदलाव होगा या नहीं कहना मुश्किल है। उत्तराखंड में छह विभागों में सहायक अभियंताओं में असिस्टेंट इंजीनियर के एक सौ चौवन पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू हो गई है और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। दोस्तों, आप इसे डिटेल में अपलोड वीडियो में देख सकते हैं। मैंने बाकी इसकी पूरी जो पीडीएफ है टेलीग्राम पर भी शेयर कर दी थी। और बाकी यहाँ पर है पीसीएस परीक्षा हाईकोर्ट ने, अभी हम बात करेंगे 26 नवंबर को होने वाले एग्जाम के बारे में। पीसीएस परीक्षा हाईकोर्ट ने आयु सीमा पर निर्णय लेने के लिए कहा। हाईकोर्ट ने सचिव, हाईकोर्ट ने कार्मिक सचिव को निर्देश दिए कि पीसीएस परीक्षा के अभ्यर्थियों को आयु सीमा में छूट देने और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि बढ़ाने को लेकर निर्णय लें। हाईकोर्ट ने इन निर्देश में पीसीएस अभ्यर्थियों को राहत मिलने की उम्मीद है। अब दोस्तों यहाँ पर है कि उनकी आयु याचिका दायर कर कहा कि उनकी आयु 45 वर्ष हो गई है, जबकि प्रदेश में पीसीएस परीक्षा के लिए आयु सीमा बयालीस साल है। याचिका में कहा गया कि 10 अगस्त 2021 को परीक्षा का विज्ञापन जारी किया गया, जिसकी परीक्षा 10 अक्टूबर को होनी है। याचिका में कहा गया कि राज्य बनने के बाद पीसीएस की परीक्षा छह बार हुई है और 2016 के बाद कोई परीक्षा नहीं हुई है। तो 2016 उत्तराखंड पुलिस वाले तो उससे भी पहले से इंतजार कर रहे हैं, पीसीएस तो 2016 में आई थी। और बाकी ये भी है लंबे पंचवर्षीय योजना। अगर दोस्तों उत्तराखंड में आपको अगर जॉब निकालनी है तो आपके अंदर धैर्य होना चाहिए, क्योंकि बहुत साल लग जाते हैं यहाँ सफलता पाने में। बाकी आती नहीं है तो बाकी तो निकलने वाले तो निकलते आते हैं टाइम पर। अब बात करें दोस्तों, ये मैंने आपको बता ही दिया है।
सहायक अभियंता भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू। तो एक सौ चौवन पदों पर ये शुरू की गई है, इकतालीस इक्कीस से लेकर तैंतालीस साल के बीच में आवेदन कर पाएंगे। अब बात करें दोस्तों 26 नवंबर को होने वाली परीक्षा के बारे में। उत्तराखंड अध्यापक पात्रता परीक्षा प्रथम एवं द्वितीय यूटेट में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों के लिए सूचना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की धारा इतने के तहत तथा संशोधित अधिसूचना 29 जुलाई 2011 एवं 28 जून 2018 द्वारा राजकीय अशासकीय सहायक प्राप्त अशासकीय, तो ये तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दिनांक चार है, ये भी सही है, ये भी सही है। महत्वपूर्ण बिंदु पर बात करेंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद, पहले यहाँ पर दिनांक 9 अगस्त 2021 में वर्णित प्रावधानों के क्रम में उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल द्वारा उत्तराखंड अध्यापक पात्रता परीक्षा प्रथम एवं द्वितीय यूटेट एक फर्स्ट और सेकंड 2021 का आयोजन किया जा रहा है। उत्तराखंड अध्यापक पात्रता परीक्षा प्रथम एवं द्वितीय परीक्षा 26 नवंबर 2021 को प्रस्तावित है। तो 26 नवंबर को ये वाली परीक्षा है और 26 नवंबर को फिर आपका जो वीडियो बीपीडीओ का एग्जाम है वो तो इस दिन नहीं होने वाला है, वो इससे पहले हो सकता है। उत्तराखंड अध्यापक पात्रता परीक्षा प्रथम एवं द्वितीय 2021 में सम्मिलित होने वाले इच्छुक अभ्यर्थी उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर द्वारा परिषद की वेबसाइट या ये वेबसाइट जान लीजिए यहाँ पर W W dot U K U TET dot com पर एक सितंबर से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, यानी कि फॉर्म भरने लग गए हैं तो आप भर लीजिएगा। आवेदन पत्र ऑनलाइन करने की अंतिम तिथि 30 सितंबर 2021 रखी गई है शाम पाँच बजे तक, और बाकी सितंबर 2021 में ये आपको 30 सितंबर तक आप भर लीजिएगा। निर्धारित अंतिम तिथि समय के बाद आवेदन पत्र एवं शुल्क किसी भी दशा में स्वीकार नहीं किया जाएगा। भैया 30 से पहले कर लीजिएगा, वरना सोए मत रहिएगा। बाकी यहाँ पर साफ साफ लिखा है, फिर डेट बढ़ेगी डेट बढ़ेगी, तो ये सब भूल जाइए, तो इससे पहले भर लीजिएगा। परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु इच्छुक एवं अहर अभ्यर्थी निर्धारित समय सारणी के अनुसार ऑनलाइन पंजीकरण आवेदन कर सकते हैं। इस हेतु आवेदक के पास मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सब कुछ सही डालेगा, ये होना चाहिए। और आवेदक का पंजीकरण आवेदन पत्र स्वीकार किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन के अतिरिक्त अन्य किसी माध्यम से आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो मैंने महत्वपूर्ण बिंदु तो आपको बता ही दिए हैं यहाँ पर। और बाकी जो आपका फीस है दोस्तों यहाँ पर छः सौ रुपये लगने वाली है। और बाकी जो ये अनुसूचित जाति जनजाति है इनके लिए तीन सौ है। और बाकी दोनों हेतु परीक्षा शुल्क, तो परीक्षा शुल्क एक हज़ार अलग है यहाँ पर जनरल ओबीसी के लिए, और जो ये हैं एस टी एस सी इनके लिए पाँच सौ रुपये रखा गया है। तो ये थी आज की जानकारी। बाकी कोई भी अगर आपके मन में सवाल हो तो आप चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। Thank you friend, thank you so much.